Hello दोस्तों, welcome back to my channel Gudiya multy vlog Yadav. I am Sulekha from Indore. आज मैं आप लोगों को एक यूनिक सी bhajiya recipe बनाना बताऊंगी जो शायद ही हर कोई जानता होगा, बहुत कम लोग इस भजिया को बनाते और खाते हैं। तो मैं आप लोगों को बताऊंगी स्पेशल यूनिक भजिया। और ये मैं बना रही हूँ gilki bhajiya. और आप देख सकते हैं गिलकी को तोरई भी बोलते हैं, तुरैया भी बोलते हैं, गिलकी बोलते हैं। तो मैंने कट कर लिए गिलकी साफ करके, और वो एक कटोरी बेसन बेसन है, और ये सारे हमारे सूखे मसाले हैं, आप देख सकते हैं। और ये है जिंजर गार्लिक का पेस्ट। तो इन सारी चीज़ों को हमको ले लेना है। तो सबसे पहले हमने जो गिलकी काट रखी है वो अच्छे से धो के पहले ही कट कर लेना है और पानी में नहीं डालना है, वरना पानी भर जाएगा उनमें। और मैंने ऐड कर दिया है बेसन। अब इसमें मैं ऐड कर दूंगी टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और लाल मिर्ची। लाल मिर्ची डालने के बाद इसमें मैं ऐड कर दूंगी हल्दी पाउडर और ये है धनिया पाउडर। तो सारे सूखे मसाले आप अपनी क्वांटिटी के अकॉर्डिंग ऐड कर लें। और ये है जीरा, आप चाहें तो अजवाइन भी डाल सकते हैं। और ये है कसूरी मेथी। और इसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूंगी जिंजर गार्लिक का पेस्ट। अगर पेस्ट नहीं है तो आप जिंजर और गार्लिक को मिक्सी में पीस लें। और हल्का सा इसमें ऑयल, मतलब एक चम्मच ऑयल ऐड कर देना है और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप ये वाली गिलकी भजिया ज़रूर बनाइए। और ये जो गिलकी भजिया है ये इंदौर में जो दिवाली वाले जो दशहरा रहता है ना, रावण वाला, उस टाइम पे ये भजिया बहुत ही स्पेशल तरीके से बनाई जाती है। तो ये दशहरा स्पेशल गिलकी भजिया है, तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए। और देखिए मैंने बेसन को बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है और कढ़ाई हो गई है मेरी गरम। तो अब मैं इसमें भजिया डाल दूंगी। आप देख सकते हैं भजिया आपको छोटी बड़ी जैसी भी शेप में आपको चाहिए आप बना लीजिए। और पलट पलट के क्रिस्पी होने तक इनको तल लीजिए। देखिए इस तरीके से। और इनका जब तक कलर एकदम गोल्डन ब्राउन जैसा ना हो जाए जब तक ना निकालिए। तो देखिए भजिया कितनी सुंदर दिख रही है और भजिया हमारी तल के हो गई है रेडी। और दिखने में तो लग ही रही है यूनिक, और ये खाने में भी बहुत टेस्टी है, टेस्टी के साथ साथ बहुत हेल्दी भी है। तो आप इन भजिया को ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट में बताइएगा ज़रूर कि ये वाली भजिया किस किस ने खाई है और नहीं खाई है, तो एक बार बनाइए। और मैं इनको केचप के साथ खाने वाली हूँ। आप चाहें तो अदरक वाली चाय और इवनिंग के नाश्ते में, मॉर्निंग के नाश्ते में जब आपका मन करे आप बना के खाइए। और मुझे बताइए ज़रूर कि कैसी लगी आपको, क्योंकि हम लोगों को तो बहुत अच्छी लगती है। और सच्ची सच्ची बताना किस किस के मुंह में आ रहा है देखकर पानी, कमेंट में बताइएगा ज़रूर। और मिलती रहूँगी मैं आप लोगों से कुछ ऐसी छोटी छोटी और यूनिक रेसिपी के साथ। तो thanks for watching, bye.